तो अगर आपको एक्ने और पिंपल्स हो रहे है और आपने कई सारे प्रोडक्स को यूज कर लिया है और बहुत सारे पैसे को वेस्ट कर दिया है और अभी भी आपको एक्ने हो रहे है तो इस वीडियो में हम ऐसे पांच कारण के बारे में बात करेंगे कि आपको लगातार ए कुल देखिए पूरा वीडियो को करता है सीधा प्रारणब बहुत सार naar अंदिक हमें 11 वारा हैं हम सब कुछ कर रहे हैं तो इस वीडियो में हम इतके 5 पॉइंट के बारे में बात करने वाल है और 5 वा पॉइंट है वह बहुत ज्यादा important तो आखिर तक वीडियो ज़रूर देखना है तो सबसे पहला जो कारण है वो है digestion issue और hormonal imbalance digestion अगर आपकी खराब है तो आप अच्छा food clean food खाएगे तो भी आपको problem होगी और digestion अगर आपका अच्छा है तो आप कोई भी food काया होगे वो आपके digest हो जाएगा तो digestion को clear रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपको acne हो रहे है तो कुछ चीज़े आप यूज कर सकते हो जैसे कि खाने में salad आप यूज करते हो तो उसमें उसी में दूसरा है वो है hormonal imbalance और hormonal imbalance के बहुत स्रादया कारण होते हैं लेकिन उसमें सबसे पहला है वो है हमारी age 16 से 21 तक हमारी body totally change हो रही होती है और उसी में ज्यादा testosterone होता है और hormone हमारे यहां वहां होते रहते हैं जिसकी वज़े से acne होना शुरू होते हैं और stress की वज़े से overthinking की वज़े से सीधा effect पड़ता है आपकी sleep पे आप अच्छे से नीद आती है और उससे आपका cortisol बहुत ज्यादा कम होने लगता है और stress भी कम होने लगता है इससे तो exercise अगर आप करते हो ठक जाते हो अपने mind को अपने body को ठका देते हो तो वह भी बहुत ज्यादा जरूरी है तो दूसरा कारण है कि आपकी life में stress बहुत ज्यादा है इसकी आपको acne हो रहे है तीसरे point के बारे में बात करते हैं वो है आपकी genetics genetics में आपको अच्छी चीजे भी मिलती है जैसे कि आपकी memory आपका mind आपकी strength आपके अच्छे looks लेकिन खराब चीजे भी आपको genetics में मिलती है जैसे कि diabetes, blood pressure problem, body issue ऐसे ही आपको acne की problem भी genetics हो सकती है तो अगर आपकी family में mother या फिर father को किसी को भी acne की problem थी तो उनसे पूछे कि क्या आपको अपनी young age में acne की problem थी तो अगर आपको जवाब मिलता है हा तो वो आपकी genetic acne हो सकती है और उसी की वज़े से आपको acne हो रहे है genetic acne पूरी ठीक तो नहीं हो सकती वो कुछ age तक आपको रहेगी ले यह ता हमारा तीसरा कारण के genetic की वज़े से आपको बार बार acne हो रहे है तो जो चौथा point है वो है allergic food आपको कोई भी food से खाने से allergy होती है और वो आप खाते रहते हो और आपको पता नहीं है कि वो आपको acne दे रहा है तो उसी की वज़े से आपको लगातार acne हो सकते है यह ब एकने के breakout हो जाते हैं और मैंने पिछले संड़े एक cheese sandwich खाई थी और अभी भी मुझे acne हुआ है प्रूब हो गया ना तो ऐसे ही मुझे cheese से allergy है से कोई भी food से आपको allergy हो सकती है कोई भी या फिर milk पीते है तो भी आपको allergy हो सकती है तो ऐसे foods को identify करो और उसको बंद कर दो खाने में तो इस वज़े से भी आपको बार-बार acne हो सकते है कि कोई भी food से आपको allergy हो आप उसको ठूस ही जा रहा है तो उसको ठूसना मतलब खाना कम कर दो तो पांचवे point के बारे में बात करते हैं बहुत ज्यादा सवाल आप है कि क्या masturbation से acne होते हैं बहुत ज्यादा लोग पूछते हैं तो यही point है हमारा के excessive masturbation करने की वज़े से भी आपको acne की problem हो सकती है कैसे यह कहता है कि त्रीदोष की वज़े से हमारा वातकप और पित जो होता है उसकी वज़े से वह imbalance होता है जिसकी वज़े से आपको acne देता है तो excessive masturbation अगर आप करते हो तो भी आपको acne की problem हो सकती है कोई की चीज़ limit में अच्छी लगती है limit पर करो बढ़िया होगी तो excessive masturbation करते हो तो भी आपको acne बार-बार हो सकती है तो यह पांच कारण की वज़े से आपको बार-बार acne हो रहे हैं सबसे पहला है वह है digestion और hormonal issue दूसरा है stress genetics 14 है आपको फूर से allergy हो रही है और पा पांच कारण की वज़े से हो सकते हैं तो अगर आप अपनी lifestyle में छोटे-छोटे से changes लाते हैं तो वह आपको जरूर help कर सकता है जो हमने इस वीडियो में बात की अगर आपको यह वीडियो helpful लगा अच्छा लगा like बनेगर क्लिक कर दीजे channel को जरूर subscribe कर दीजे और comment करके ब कर दो है